कुछ दिर पहले देश्वी आदब नितीज कुमार से मिले उसके बाद यह रूमर्स रहा कि नितीज कुमार फिर से पाला बदल सकते हैं अब नितीज कुमार को जेपी नड़ा के सामने मंद से यह सफाई देना परा कि हम दो बार आर्डिटी के साथ जाकर गलती कि है हम 1995 से 1995 से समझते हैं राष्टी जनता दल के साथ सरकार चलाना आसान कारे नहीं था इस अनुहों ने नितीज कुमार जी को प्रेडित किया कि वो भविसे में कभी भी आर्जेडी के साथ राजनातिक गर्जोड बनाने की बात नहीं सोचे हैं और विभीन औसरों पर केवल जेपी नड जी के साथ नहीं प्रदानमंत्री जी की सभाओं में भी उन्होंने इस बात को बारबाट दोराया है कि 1995 के बाद जनरता दल उनाइटेड एंडिये का हिस्सा रही है और हम भविसे में भी लगातार एंडिये के साथ रहेंगे एंडिये का साथ बिहार के लिए बेहदा उश् है इसलिए कि गड़बंदन में जो समन्वय होना चाहिए वो भारती जनरता पार्टी के साथ सरुस्ष्ट स्तर पर है अन्य घटक दलों के साथ भी कोई असहेज होने की स्थिति नहीं होती है और विकास कारियों को लेकर जिस निर्धारित एजेंडा पर नितिश्कमाजी का करते हैं उसमें उन्हें अवरोध बिल्कुल किसी भी तरीके का पसंद नहीं आता है और इसलिए निर्बात गटी से जनरता सिखिये वाइदों को अमली जम्मा पहनाने का वो निरंतरता के साथ काम कर रहे हैं और इसलिए जो बजट के प्रावधान बजट की जो को लेकर जो केंद्र का रवया जितना उदार दिखा है हम यह जानते हैं कि विकास की राजनिती नितिश्कमार जी करते हैं और विकास के लिए केंद्र का साथ ब्यहदावशक है हम लोग मिलकर आगे का लक्षे हसिल करेंगे आर्जेटी प्रेटिक्स में काफी एक्टीफ है दीपेजी निटिंग किया और एक दिसकत निकाला थी वो अब अबसे चिनाववी रही है अफिर जो उनका दस्तारिक से यातरस देने वाला के अश्या रपोर्स में वो गंशा नहराएंगे और गंशा रखेंगे तोपी गं करने के लिए क्या मैसेज को देना चाहते हैं उसके गंशे के जगह बैच लगा लीजे टोपी लगा लीजे लेकिन एक राजनयतिक दल का जो चाल चरीतर और चेहरा है जो उससे जुड़ी खौफनाक यादे हैं जो उनके नेताओं का स्वक्षंद आचरन है जिस तरह से जर और इसे लिए कोशिस उनकी और से जो भी हो रही हो दरसल वो ध्यान बाटने की एक चेस्टा भी है उनकी पार्टी के निताओं का असंतोस बढ़ रहा है लगातार बड़ी संख्या में पार्टी के कारिकरता और निता दूसरे दलों में जा रहे हैं तो उनके अंदर फिर से विश्वास का बहुत संचारीत करने के लिए ऐसी बातें समय समय पर वो बोलते हैं लेकिन राज़त को बदल पाना या स्वैम को बदल पाना तेजस्वी जी के लिए इतना असान नहीं हो सब हमने देखा आप जरंपुनिया हो यह पिछले साल से प्रोटेस्ट कर रहे थे जंतर मंदर के कॉंग्रेस हो और तमाम जो पक्षी पार्टियां वीडियो की को फोल करके वो शार्ट में आई अब हर्याना कि नौउस से ठीक पहले वो कॉंग्रेस का दावन खामे है विज पूरे मचली को क्याते देखते हैं देखे विनेश फुगाट और बजरंग भुटियां देश के एक प्रतिस्थित खिलाडी है और पूरे देश को उन पर अभीमान रहा है लेकिन इन आरोपों को बल मिला है उनके फैसले की वज़ा से अगर ओलंपिक के पदक दोड़ में पिछड़ने के तुरंत बाद उन्होंने कॉंग्रेस का दामन नहीं थामा होता तो शायद सियासत के इन हदकंडों का शिकार वो नहीं होती लेकिन अब कॉंग्रेस की जो हरियाना के पूरे उनके शासन के काल में जो भूमी सौदों को लेकर कि तमाम तरह के जो कॉंग्रेस शासन के जो फैसलें हैं कॉंग्रेस के अंदर जो परिवार में टिकेट के वित्रण में जिस तरह की अनियमित्ताएं बढ़ती गई हैं उन समाम सवालों के साथ इनके प्रवेश को भी जोड़ कर देखा जाएगा और जब वो चुनाव लड़ रही है तो निसंदे उन्हें कई तरह के आरोपों का सामना करना पड़ेगा बिल्कुल कल जब वो जोड़े था कि जब में मुसीबत में थी तो बीजेटी कुछ को सब सारी पार्टी है हमारे साथ तो कॉंग्रेस हर्याना में अच्छी है और कॉंग्रेस के लोग जादा मुखर थे खासर हुद्धा फैमिली ये बात लोग ने कहा वकाई था इसलिए मैं कॉंग्रेस दो खारिये में और कॉंग्रेस सुरूर से राश्वारी पार्टी है ये शकुलधा दिलाने कहीं ये मुंखर रही है इस पार्टी इसलिए मेरा जुलाताह राहा रहा है को कांग्रेस ißने जोएं पित्रों की जमात भर बच गई है। और उनके राजणायतिक भविश्य की चिंता करना उनके ज्यादा से ज्यादा उनके श्यासकतिकरण के लिए ही कॉंग्रेस का नित्री तो काम करता रहा है। और पूरे देश और प्रांतों में अगर आप देखें। तो जहां भी उनकी सरकारे रही हैं, वहाँ जनिता का तो फाइदा नहीं हुआ है, अब जहां तक विनेस फोगाट को कॉंग्रिस प्रवेस के समय ये बाते कहनी हैं, तो ये जनिता भी समस्ती है कि आपको अपने फैसले को सही साविद करने के लिए कुछ तर्क देने होते हैं लेकिन प्रदानमंत्री नरेंद्र मोधी जी ने जब पदक के दोड़ में वजन की वज़ा से जब वो पिछली और जो उन्होंने कहा कि चैंपियन ऑफ चैंपियन्स हैं, विनेस फोगाट, हर्याना के मुख्यमंत्री ने काफी बरमस परसी बयान दी, उसके बाद भारती ज सब्सक्राथ को मुख्यमंत्री जरी तरहे हैं तो केया जी शके स्फराहिए जब आगिए को इन गृटनियों के नेसी ने जिफलार जिपा के जारा थाया है तब हम आणा घीच वागार के तब हम इस वाज आ बचलत के था consistent स्ब्सक्राथ ने जब माले को चब 93 में प्यार च देखें कॉंग्रिस जो भी दलीले दे रही हूँ लेकिन हिंदुस्तान की आजादी का जो ये पूरा संग्राम है निसंदे कॉंग्रिस ने पहली कतार में खड़े होकर देश की आजादी दिलाने का काम किया है लेकिन उसके बाद कॉंग्रिस का पूरा नेत्रित्तों वंस परंपरा और परिवार के इर्दगिर्द जकरता गया सिकुरता गया 1974 से 77 के बीच का जो दौर है इस देश ने एमर्जेंसी का भी दौर देखा जो समवेधानिक अधिकारों को कुचलने की गोशिसे हुई जिस तरह से राजनेताओं को यह अंधरनाय दी गई विरोध की आवाज को कुचलने की कोशिस हुई न्यायपालिका के पर कतरने की कोशिस हुई वो भी कॉंग्रेस के शासनकल से जुड़ी खौफ ना किया दे है इसलिए कॉंग्रेस निरंतर गिरावट की हो रहे है इसलिए इस तरह के तरकों से वो हर्याना का चुनाओ नहीं जीत पाएंगे